देखिए, शिवपाल यादव तो पीडब्ल्यूडी मंत्री थे, कितना भ्रष्टाचार हुआ उनके समय।
हाँ।
ये योगी ने जो शपथ ग्रहण की थी, योगी आदित्य का पहला बना बयान आया था, मैं तो योगी, मैं योगी हूँ, मैं सत्ता को भोगने नहीं आया हूँ। जिन्होंने 2014 12 से लेकर 2017 तो सत्ता को भोगा है, उन्होंने जो पैसा बनाया है वो पूरा पैसा पाई पाई का हिसाब मेरी सरकार करने वाली है। मुझे लग रहा है जो भ्रष्टाचार पर कार्रवाई करिए ना, पूरा प्रदेश आपके साथ रहेगा, पूरे देश की जनता रहेगी। बुलडोजर पे पूरा प्रदेश और पूरे देश की जनता आपके साथ में कि आप अपराधियों के घर गिराते हो, जो जमीनों पे कब्जा करके अवैध मकान बनाते हो आप उनके मकान गिराते हो, आप सरकारी जमीन को सरकार को वापस दिलवाते हो अवैध कब्जे से मुक्त करा के लिए। इसके लिए yogi adityanath प्रशंसा के पात्र है। लेकिन yogi adityanath की प्रशंसा उतनी ज्यादा होगी जब वो राजनीतिक रूप से ताकतवर भ्रष्ट लोगों के लिए जिन्होंने पांच साल प्रदेश को लूटा है, ब्यूरोक्रेसी के वो अधिकारी जो अखिलेश के समय में पैसा बनाते थे और वो योगी के राज्य में भी पैसा बना रहे, क्या उनके ऊपर कार्रवाई हुई? आज yogi adityanath को यह भी देखना चाहिए कि जो पांच साल योगी के शासनकाल में बहुत प्रमुख पद पर रहे, आज भी वो बड़े प्रमुख पद पर बैठे हुए। तो मुझे लगता है कि जो ताकतवर है उस पर अगर आप पहले कार्रवाई करोगे तो न्याय जल्दी मिलेगा गरीब आदमी में। गरीब आदमी पे तो आप कार्रवाई करना आसान है। शिवपाल यादव ने इतना भ्रष्टाचार किया पीडब्ल्यूडी के अंदर, एक अधिकारी बर्खास्त नहीं हुआ, एक बार शिवपाल यादव को कोर्ट के दरवाजे नहीं जाना पड़ा, एक बार शिवपाल को किसी कमेटी के सामने हाजिर नहीं होना पड़ा कि पांच घंटे पूछताछ हो रही है। शिवपाल यादव आज उसी ठसक के साथ चलते हैं जिस ठसक के साथ 2012 से लेकर 2017 तक चलते थे।
नहीं, पूछताछ हुई थी साहब, पूछताछ हुई थी, पूछताछ हुई थी।
बीच में यह बात भी हुई कि वो yogi adityanath के साथ बैठ के हो रही है कि भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी में शिवपाल यादव आने वाले थे? अखिलेश यादव से शिवपाल यादव का पंगा हो रहा था, क्या भारतीय जनता पार्टी yogi adityanath में उसमें अपना कोई राजनीतिक लाभ पार्टी का देख कर उस पर कार्रवाई नहीं कर रहे थे?
ठीक है,
मुझे लग रहा है जो भ्रष्टाचारी है उस पर कार्रवाई कीजिए, पूरे देश की जनता आपके साथ है, भ्रष्टाचारियों पे भी होना चाहिए।
जैसी कार्रवाई माफिया पर अपराधियों पर हुई वैसी कार्रवाई भ्रष्टाचारियों पर होनी चाहिए थी। जी
बिल्कुल, इससे कोई मतलब इसमें कोई वो होना ही नहीं चाहिए इसमें।
नहीं, क्या इसमें ट्रैक रिकॉर्ड योगी सरकार का वैसा वैसा नहीं है?
नहीं, मैं एक केस देख रहा था जो बहुत चर्चा में रहा, मुलायम सिंह जी पर और अखिलेश यादव पर चला था, डिसप्रोपोर्शनेट असेट का, है ना, डीए का केस था।
डीए केस
वो मई 21 2019 को सीबीआई ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि CBI has informed the Supreme Court that it gave a clean chit to Samajwadi Party patriarch Mulayam Singh Yadav and his son Akhilesh Yadav in a disproportionate asset case way back in August. ठीक है, और उसमें लिखा है the agency inform the court in an affidavit filed on May 9 the P conducted, ये ये हो गया। फिर लिखा है उन्होंने जो मोटी बात लिखी है, no prima facie evidence of commission of cognizable offence against the suspect was found during the inquiry and hence the PE in case was not converted into criminal.
कौन से साल का है सर ये?
ये 21 मई 2019 का केस, ये एक उदाहरण मैं बता रहा हूँ।
2019 का। अच्छा,
लेकिन जो समीर जी ने सवाल किया वो बिल्कुल ठीक सवाल है कि क्या जिन लोगों के ऊपर आप लूट का आरोप लगा रहे हैं उन पर आपने कार्रवाई की, या तो आपके पास एविडेंस नहीं है या फिर कोई और कारण होंगे। लेकिन ये फैक्ट मतलब मोटे तौर पर दिखाई देता है कि सरकार ने उस तरह से कार्रवाई उनके खिलाफ नहीं की। और अभी उपचुनाव हो रहे हैं तो फिर ये बात होगी, फिर उपचुनाव खत्म हो जाएंगे तो फिर दूसरी बातें होने लगेंगी। तो पॉलिटिकल, लेकिन क्या होता है कि जब मान लीजिए अखिलेश यादव के खिलाफ कार्रवाई हो जाती तो फिर हम ही लोग यहाँ पर बैठ के कहते हैं कि एक पॉलिटिकल वेंडेटा आप कर रहे हैं।
पॉलिटिकल वेंडेटा है।
दोनों बातों का एक वो है।
इसमें एक वो एक और चीज इसमें जोड़ दूं कि यही वो मसला है डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट्स का, जिस पर मुलायम सिंह यादव ने कहा था कि सीबीआई भेज के हमारा वोट लेना चाहते हैं, डराते हैं, इनसे बदमाश कोई नहीं है, ये कांग्रेस वाले जो है ना ये एजेंसियों का दुरुपयोग करते हैं। मुलायम सिंह यादव जी ने कहा था, वो तेरह का केस है, बिल्कुल कांग्रेस ने शुरू किया था और कहा ही जाता है कि वो दबाव के लिए किया था, जिससे 2019 में यानी नरेंद्र मोदी की सरकार के कार्यकाल में उनको पूरी तरह से मुक्ति मिल गई, क्लीन चिट मिली
ये 2013 का केस है, कांग्रेस ने दर्ज किया था, वो इसलिए मैंने उसको बताया कि 2000
मतलब केस में कुछ था ही नहीं शुरुआत से, आप ये कह रहे हैं।
कहा जाता है। अब ये तो
ये सीबीआई ने, सीबीआई ने कहा है।
फिर गया है, फिर वो वकील साहब लेके गए हैं कोर्ट में, बाढ़ में गए हैं।
नहीं, वो गए हैं लेकिन वो कुछ हाँ
और अब तो इस सरकार ने उनको पद्म विभूषण भी दे दिया कार सेवकों पर गोली चलाने वाले नेता पर।
हम्म। तभी तो वो सिर्फ चाचा भतीजा कहते हैं ना। तीसरे का नाम सुना आपने योगी?
तो चाचा भतीजा के जो खिलाफ कार्रवाई समीर जी जो बता रहे हैं, जितना करप्शन हुआ है, हर्षवर्धन जी ने इस बात का जिक्र किया, तो उस पर तो कार्रवाई होनी चाहिए ना।
हम्म।
कोई कार्रवाई हुई है इस सरकार में?
नहीं, पॉलिटिकल टॉक पर कुछ वॉक भी तो हो, बात यह है।
हाँ तो वही बात है कि रिवर फ्रंट पर ही कर लेते चलते चलते।
नहीं देखिए इसमें मसला मसला बड़ा सीधा सा होता है। ऐसे मसलों पर आप किसी नेता की संपत्ति, किसी नेता पर कार्रवाई करते हैं तो जो अभी विजय जी ने ही एक शब्द कहा कि पॉलिटिकल वेंडेटा में आ जाएगा, आप परेशान हो जाएंगे। अब आप ये बात कर रहे हैं, इतना कुछ हुआ, रॉबर्ट वाड्रा जेल गए क्या? इतना कुछ हुआ क्या? सोनिया जी, राहुल जी या और कोई जेल गया क्या? मामले तो चल रहे हैं, वो तो बाकायदा उन्हीं की सरकार के कार्यकाल में थे। तो कई बार जो टॉप पॉलिटिकल लीडरशिप होती है उस पर जो कहें कि हाथ डालने से बचना कह लीजिए, या वो सोचते हैं कि सीधे कुछ करेंगे तो हमारे ऊपर आ जाएगा, जनमत हमारे खिलाफ हो जाएगा। भारत में थोड़ा सा राजनीति में इस तरह की कई चीजें चलती हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर सरकार निजी तौर पर ईमानदार होती हुई दिखे तो उससे भी बहुत सी चीजें बनती हैं, कम से कम भ्रष्टाचार होता हुआ ना दिखे। एक जिसको हम कहते हैं ना कि एकदम ऐसा ना हो जाए कि अच्छा चलो आओ चलो हम लेके चलते हैं, चलो आओ लखनऊ चलो आओ चलो काम करा के लाते हैं, ये कहने के साहस आज किसी में नहीं।
अब कुछ लोगों पर कार्रवाई नहीं होती, कुछ लोगों को अपने साथ ले लेते हैं तो उस पर कार्रवाई नहीं होती।
अरे ये तो बता,
ऐसा भी चलता रहता है राजनीति में, बहुत सारी चीजें।
अच्छा, yogi adityanath फूलपुर में इस वक्त बोल रहे थे, थोड़ी देर पहले बोल रहे थे, आपको सुनवाते हैं वहां की बातचीत।
की हत्या हो गई थी उस समय इन्हें याद नहीं आ रहा था पीडीए, राज्यपाल मार दिए गए, लेकिन इनको अपनी कुर्सी की चिंता थी। तब इनको अपनी कुर्सी की चिंता थी।
तब राजू पाल जैसे गरीब मारे जाते हैं, उमेश पाल जैसे मारे जाते हैं। हम लोगों ने तो कहा कि अपराध और अपराधियों को बख्शेंगे नहीं, जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत सरकार कार्य करेगी। हम सुरक्षा सबको देंगे, सम्मान सबको देंगे, विकास सबका करेंगे। लेकिन अगर किसी ने चल, किसी बेटी वहां चलती हुई बेटी पर हाथ डालने का दुस्साहस किया तो उसके हाथ अलग होंगे, पैर अलग होंगे, जरूर करवा देंगे। हर बेटी को सुरक्षा प्रदान करना ये सरकार का दायित्व है और सरकार अपने इस दायित्व का निर्वहन करेगी, किसी भी हद तक जाकर के करेगी। हर व्यापारी को सुरक्षा प्रदान करना हमारा कार्य है और सरकार किसी भी हद तक जाकर के सुरक्षा भी देगी, उन्हें सम्मान भी देगी। हर नागरिक को सुरक्षा प्रदान करना, हर बहन और हर बेटी की सुरक्षा करना इस सरकार का कार्य है, सरकार उसको भी करेगी। और तब भी मैंने कहा था, माफिया अगर सिर उठाने का दुस्साहस करेगा तो उसको मिट्टी में मिलाने का काम भी सरकार करेगी। और बहनों और भाइयों, आज मैं आपसे कहने के लिए आया हूं, ये जो बड़ी-बड़ी घोषणाएं कर रहे हैं, ये वही लोग हैं जिन माफियाओं के सामने आज कभी नाक रगड़ा करते थे, उनके सामने, दंगाइयों के सामने नाक रगड़ा करते थे। अरे बुलडोजर चलाने के लिए हिम्मत चाहिए, हिम्मत। ये दंगाइयों के सामने और माफियाओं के सामने नाक रगड़ने वाले बुलडोजर क्या चलाएंगे? बुलडोजर को देख करके इनको वैसे ही हार्ट अटैक हो जाएगा, ये लोग नहीं झेल पाएंगे इन बातों को। लेकिन बहनों और भाइयों, मैं आया हूं आपके सामने, ये मंच आया है आपके सामने आपको आश्वस्त करने के लिए। कुंभ आपने 2013 में भी देखा होगा और कुंभ का आयोजन 2019 में भी देखा होगा। 2013 में जो भी आया होगा, संकल्प लेके गया कि दोबारा इस प्रकार की दुर्व्यवस्था में नहीं आऊंगा। लेकिन आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्गदर्शन और नेतृत्व में जब 2019 में प्रयागराज कुंभ हुआ, मंत्रिमंडल के मेरे सहयोगियों ने, यहां के माननीय जनप्रतिनिधियों ने, माननीय सांसद प्रोफेसर रीता बहुगुणा जोशी।
अब योगी जी फूलपुर में बोल रहे हैं, भाई माहौल तो पूरा बना दिया योगी जी और akhilesh yadav जी ने। कहा माफिया के सामने नाक रगड़ने वाले ये बुलडोजर चलाएंगे।
अब यह है कि बुलडोजर कानूनी के साथ साथ एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा बना है और दोनों ओर से तैयारियां हैं।
हम्म
yogi adityanath जैसा हम जानते हैं एक प्रखर वक्ता हैं, जब वो बोलते हैं तो उनकी भाषा की तुलना किसी से हो ही नहीं सकती है। अखिलेश जी का अपना तरीका है, वो आज तैयारी से आए थे पत्रकारों के बीच, उन्होंने रखा है। और ये अच्छा है कि इस विषय पर उत्तर प्रदेश की जनता के बीच राजनीतिक रूप से लोकसभा चुनाव के बाद बहस हो, कि किसके काल में भ्रष्टाचार हुए, किसके काल में भ्रष्टाचार के विरुद्ध कार्रवाई हुए, किसके काल में माफियाओं का बोलबाला बढ़ा, किसके काल में माफियाओं के विरुद्ध कार्रवाई हुई, किसका काल कानून और व्यवस्था के नाम पर जो है पूरे उत्तर प्रदेश में आतंक का राज बना था और किसके काल में कानून और व्यवस्था की धमक हुई और कैसे हुई है। क्या वो तरीके जो थे वो तरीके संविधान से परे थे, कानून से परे थे? इस पर अगर ठीक बहस हो तथ्यों के साथ तो ये उत्तर प्रदेश के वातावरण के लिए भी अच्छा है और हम सब लोग जो यहाँ हैं उनके लिए भी ज्यादा थोड़ा ज्ञान होगा उस विषय पर बोलने के लिए, और दूसरी पार्टियों को भी इसमें आना चाहिए।
हम्म ठीक,
अगर ये बहस आगे चल रही है तो फिर इसकी भी तैयारी होनी चाहिए कि हमीरपुर अवैध खनन घोटाले में जब सीबीआई ने मुकदमा दर्ज किया था अखिलेश जी पर, पूछताछ के लिए बुलाया था, तो पूरी सपा खड़ी हो गई थी कि कानून इनको इनको जो है बहुत ज्यादा ये प्रताड़ित करने के लिए बुलाया गया था। जब रिवर फ्रंट पर शिवपाल जी को बुलाया गया था तो इस है नहीं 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 नहीं, जो एफआईआर दर्ज हुई थी तेरह, देखिए तेरह पट्टे खारिज को अब बनाए गए थे इनके, इन उस समय इनके ही हाथ खनन के मंत्रालय में, हाँ
एज विटनेस बुलाया था, एज एज विटनेस, गवाह के तौर पे बुलाया था। खनन वाला मामला कह रहे हैं ना सर, ये मंत्री थे लेकिन वो मैंने सिर्फ इतना कहा नोटिस हुआ था एज गवाह।
गवाह के
गवाह उस समय आइए बातचीत करिए, मैंने उसको दिया जाए।
गवाह के रूप में।
तो ये भी नहीं हो, अगर कोई कानूनी कार्रवाई होती है तो उसका जाके सामना करने की भी तैयारी हो।
वैसे वैसे एक बात तो है, एक बात तो है, दर्शक भी नोट करेंगे, yogi adityanath कभी सीधे सीधे चाचा भतीजा जब वो कहते हैं तो सीधे आप भ्रष्टाचार का आरोप लगा रहे हैं ना शिवपाल यादव पर और अखिलेश यादव के ऊपर। अभी कल परसों उन्होंने कहा, कहा था कि इन्होंने इतनी दौलत कमाई कि द्वीप खरीद रखे हैं, आइलैंड खरीदे हुए हैं, ये वो कहते हैं।
हाँ, आइलैंड खरीदे।
हाँ
इस किस्म का कोई आरोप अखिलेश यादव ने कभी yogi adityanath पर लगाया मुझे याद नहीं है।
नहीं नहीं, देखिए अखिलेश या, यही तो है कि अभी तक yogi adityanath की सरकार में yogi adityanath का चीफ मिनिस्टर ऑफिस और जो बड़े ठेके मिलते हैं, मतलब बड़ा ठेका, छोटे तो स्तर पर कहीं कोई भ्रष्टाचार छोटे-छोटे ऑफिस में है, लेकिन जो बड़े ठेके होते हैं बड़े सड़कों के इसके, उसमें कोई भाई भतीजावाद, उसमें कोई भ्रष्टाचार का मामला नहीं कि कोई खनन के ठेका में मिल गया, कोई वनों में मिल गया है, कोई सड़कें बनाने में, कारखाने बनाने में, किसी प्रोजेक्ट में, वो अभी नहीं आया है। और साथ ही साथ yogi adityanath और उनकी जो मंडली है सलाहकारों के, उस पर भी कोई आरोप नहीं लगाया है। ये लंबे समय बाद की स्थिति है, व्यक्तिगत तो खैर लग ही नहीं सकता है उन पर। तो ये तो एक, ये तो एक गुणात्मक अंतर है, लेकिन इस अंतर के साथ साथ माने वो स्वयं ईमानदार हैं, तो धीरे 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 इस अंतर के साथ साथ उत्तर प्रदेश का वातावरण भ्रष्टाचार विरोधी कैसे हो, ये बनाना ज्यादा जरूरी।
हम्म ठीक है सर।